Hello friends, knoweconomics.in में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम जानेंगे Economics में UTILITY शब्द का क्या मतलब है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बिल्कुल सिंपल वे में UTILITY या उपयोगिता के उन सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे जिसका इस्तेमाल Economics में किया जाता है। तो दोस्तों, जब भी हम Economics में UTILITY शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब होता है कि हम किसी गुड्स या सर्विसेज से मिलने वाले सेटिस्फैक्शन या संतुष्टि की बात कर रहे हैं। जब भी हम किसी गुड्स या सर्विसेज का कंजप्शन करते हैं तो इससे हमें कुछ ना कुछ सेटिस्फैक्शन मिलता है। यानी हम कह सकते हैं कि गुड्स या सर्विसेज का कंजम्पशन करने पर हमारी इच्छाओं की पूर्ति होती है। इसका मतलब है कि UTILITY का संबंध किसी गुड्स या सर्विसेज के इस्तेमाल से मिलने वाली उस गुण से है जो हमारी इच्छाओं को सेटिस्फाई करता है। दोस्तों, UTILITY को उपयोगिता, तुष्टि गुण, हैप्पीनेस या सेटिस्फैक्शन इस तरह के कई नामों से जाना जा सकता है। अब किसी चीज के कंजम्पशन से हो सकता है कि एक व्यक्ति को कम सेटिस्फैक्शन मिले और किसी दूसरे व्यक्ति को थोड़ा ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिले। कोई ज़रूरी नहीं है कि दोनों व्यक्तियों को किसी चीज़ का इस्तेमाल करने पर सेम सेटिस्फैक्शन मिले। किसी व्यक्ति को कितना सेटिस्फैक्शन मिलेगा ये पूरी तरह से उस व्यक्ति का व्यक्तिगत मामला है। इसलिए हम यह कह सकते हैं कि UTILITY का कैलकुलेशन करना एक कठिन काम है, क्योंकि इसका मेजरमेंट अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग होता है। इसे मापने का कोई यूनिक तरीका नहीं है जो सभी के लिए समान रहे। ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि सेब खाने से एक व्यक्ति को जितना सेटिस्फैक्शन मिला उतना ही किसी दूसरे व्यक्ति को भी मिलेगा। इसका मतलब है कि हम UTILITY को किसी मैथमेटिकल यूनिट से नहीं नाप सकते हैं, लेकिन हम Economics में पढ़ते हैं कि UTILITY यानी उपयोगिता पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकती है। तो यहाँ पर सवाल किया जा सकता है कि जब UTILITY को मेजर नहीं किया जा सकता, इसे मापा नहीं जा सकता है, तो फिर ये कैसे कहा जा सकता है कि ये नेगेटिव या पॉजिटिव है? बिना संख्या में नापे हम कैसे कह सकते हैं कि इससे नेगेटिव या पॉजिटिव सेटिस्फैक्शन मिला? तो दोस्तों, भले ही हम इसे नाप नहीं सकते हैं, लेकिन कंपेयर जरूर कर सकते हैं। जब हम इसे रुपए में कंपेयर करते हैं तो इसे कार्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट कहा जाता है, और जब हम इसे आपस में ही कंपेयर करते हैं तो इसे ऑर्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट कहा जाता है। इसके बारे में हम आगे समझेंगे। अभी हमें पहली चीज ये क्लियर कर लेनी चाहिए कि UTILITY का मतलब उस सेटिस्फैक्शन से है जो हमें किसी वस्तु या सेवा के कंजम्पशन से मिलता है। अब हमें दूसरी चीज समझ लेनी चाहिए कि UTILITY को नापा नहीं जा सकता है, लेकिन इसकी तुलना की जा सकती है। इसे किसी दूसरी फिजिकल चीज से तुलना करके ये कहा जा सकता है कि हाँ, इस वस्तु के कंजम्पशन से हमें इतने के बराबर UTILITY मिली या उपयोगिता मिली।
तीसरी चीज की UTILITY एक सब्जेक्टिव मैटर है, ये अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग हो सकती है। चौथी चीज की UTILITY पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकती है। दोस्तों, UTILITY की और भी कई विशेषताएं हैं जिसे हम वीडियो में आगे कवर करेंगे। तो दोस्तों, कार्डिनल UTILITY का मतलब है कि हम UTILITY को संख्या के रूप में नाप सकते हैं। जैसे एक वस्तु के कंजम्पशन से चार यूटिल्स, तीन यूटिल्स, दो यूटिल्स या एक यूटिल्स के बराबर उपयोगिता मिली। UTILITY को एक काल्पनिक यूनिट यूटिल्स में मापा जा सकता है। अब जैसा कि मैंने आपको बतलाया है कि UTILITY को कंपेयर किया जा सकता है। अगर हम इसे रुपए से कंपेयर करें तो हमें किसी चीज के कंजम्पशन से कितनी UTILITY मिली उसका एक्यूरेट मेजरमेंट मिल जाएगा। उदाहरण के लिए एक आदमी एक किलो सेब के लिए साठ रुपए देना चाहता है, तो इसका मतलब है कि उसे उस एक किलो सेब से साठ रुपए के बराबर उपयोगिता मिलती है। अगर कोई दूसरा व्यक्ति उसी एक किलो सेब के लिए पचास रुपए देना चाहता है तो इसका मतलब है कि उस दूसरे व्यक्ति को इस एक किलो सेब से पचास रुपए के बराबर उपयोगिता मिली। तो इस तरह UTILITY को रुपए में मापा जा सकता है। यही कार्डिनल UTILITY का कॉन्सेप्ट है। यानी कार्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट हमें बतलाती है कि उपयोगिता को नंबर में रिप्रेजेंट किया जा सकता है। ये नंबर यूटिल्स नाम की काल्पनिक इकाई हो सकती है या फिर इसे रुपए के टर्म में दिखलाया जा सकता है। ये निर्भर करता है कि हम UTILITY की तुलना किस चीज से कर रहे हैं। UTILITY को अवसर लागत के टर्म में भी दिखलाया जा सकता है। असल में एक वस्तु पर मिलने वाली UTILITY या उपयोगिता दूसरी वस्तु पर रुपए ना खर्च करने की अवसर लागत के बराबर होती है। चलिए अब बात करते हैं ऑर्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट के बारे में और जानते हैं कि ऑर्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट क्या है। तो दोस्तों, ऑर्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट कहती है कि UTILITY को नापा नहीं जा सकता है। इसे रुपए के टर्म में दिखलाना सही तरीका नहीं है, क्योंकि रुपए एक ऐसी चीज है जिसकी वैल्यू में रोज बदलाव होता रहता है। इसलिए अगर UTILITY को कंपेयर करना है तो इसे कम से कम ऐसी चीज से कंपेयर नहीं करनी चाहिए जिसके वैल्यू में रोज बदलाव होता रहता है, क्योंकि ऐसा करने पर हमें UTILITY का कांस्टेंट मेजरमेंट नहीं मिलेगा। अगर हम एक मीटर के एक स्केल से किसी चीज को नापते हैं और ये एक मीटर का स्केल रोज छोटा बड़ा हो जाता है तो इससे कोई भी नाप एक्यूरेट नहीं होगी। ठीक यही समस्या पैदा हो जाती है जब हम UTILITY को रुपए में मापते हैं।
ऑर्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट कहती है कि UTILITY को रुपए में नापने के बजाय आपस में ही कंपेयर करके मिलने वाली उपयोगिता की नाप करनी चाहिए। जब हम UTILITY को आपस में ही कंपेयर करते हैं तो हमें इसे क्रम में सजाना पड़ता है। इसे एक उदाहरण से समझिए। एक व्यक्ति के पास फलों के चार ऑप्शन हैं। मान लीजिए कि सेब, आम, अमरूद, अनार और केला। एक व्यक्ति बारी बारी से इन फलों को चखता है और अपनी पसंद के मुताबिक इन्हें क्रम में सजाता है। मान लीजिए कि उसे सबसे अधिक अनार पसंद है, इसके बाद आम, फिर सेब, अमरूद और आखिर में केला। इस तरह से उसने अपने पसंद को क्रम में सजा दिया है। ठीक ऐसे ही किसी भी चीज से मिलने वाली उपयोगिता को क्रम में सजाया जा सकता है। यानी ऑर्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट कहती है कि किसी भी गुड्स या सर्विसेज से मिलने वाली उपयोगिता को क्रम में सजाया जा सकता है, इसे संख्या में रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता है। हम क्रम में सजाकर ये कह सकते हैं कि हमें इस चीज से सबसे अधिक उपयोगिता मिली, उसके बाद इससे थोड़ी कम उपयोगिता मिली, फिर इससे थोड़ी कम उपयोगिता मिली। इस तरह से हम एक क्रम बना सकते हैं। चलिए अब हमें टोटल UTILITY और मार्जिनल UTILITY का कॉन्सेप्ट भी समझ लेना चाहिए। तो दोस्तों, जब हम कार्डिनल UTILITY कॉन्सेप्ट के अंतर्गत UTILITY को संख्या में रिप्रेजेंट करते हैं तो इसे जोड़कर हम टोटल UTILITY भी आसानी से निकाल सकते हैं और हर नेक्स्ट यूनिट के कंजम्पशन से मिलने वाली UTILITY का हिसाब लगाकर मार्जिनल UTILITY भी निकाल सकते हैं। सबसे पहले मार्जिनल UTILITY को समझते हैं। मान लीजिए कि आपके पास एक ब्रेड का पैकेट है और आपको जोर की भूख लगी है। इस ब्रेड के पैकेट में ब्रेड के पांच स्लाइसेस हैं। ऐसे में जब आप पहले स्लाइस को खाते हैं तो मान लीजिए कि आपको लगता है कि इस स्लाइस के लिए आपसे कोई दस रुपये मांगता उस समय तो आप खुशी-खुशी दे देते हैं। इसका मतलब है कि इस ब्रेड से आपको दस रुपये के बराबर UTILITY मिली। पहले स्लाइस ऑफ ब्रेड खाने के बाद अब आपकी भूख थोड़ी सी कम हो गई है, इसलिए जब आप ब्रेड का दूसरा स्लाइस खाते हैं तो आपको लगता है कि इस स्लाइस के लिए आप फिर से दस रुपये तो नहीं देंगे, लेकिन हाँ आप आठ रुपये जरूर दे सकते हैं। ठीक इसी तरह जब आप नेक्स्ट स्लाइस ऑफ ब्रेड खाते जाते हैं तो आपकी ब्रेड खाने की इच्छा पहले से कम होती जाती है और हर नेक्स्ट स्लाइस ऑफ ब्रेड पर आपको पहले से कम सेटिस्फैक्शन मिलता है। इसलिए आप अब हर स्लाइस के लिए पहले से कम रुपए खर्च करना चाहते हैं। दोस्तों, इस घटना को डिमिनिशिंग मार्जिनल UTILITY का कॉन्सेप्ट कहते हैं।
यहाँ आप मार्जिनल UTILITY वाले कॉलम में देख सकते हैं कि फर्स्ट स्लाइस ऑफ ब्रेड से दस रुपए के बराबर UTILITY मिलती है, जबकि दूसरे स्लाइस ऑफ ब्रेड से आठ रुपए के बराबर, तीसरे स्लाइस ऑफ ब्रेड से पाँच रुपए के बराबर, चौथे स्लाइस ऑफ ब्रेड से आपको कोई UTILITY नहीं मिली, जबकि पांचवा स्लाइस आप खाना ही नहीं चाहते हैं। आपको लगता है कि आप उल्टे दो रुपए दे देंगे इसे खाने के बजाय, यानी पांचवें स्लाइस ऑफ ब्रेड से आपको नेगेटिव UTILITY मिल रही है यहाँ पर। दोस्तों, यहाँ ध्यान रखना होगा कि हमने UTILITY को रुपए से कंपेयर किया है, इसलिए हमने UTILITY को यहाँ रुपए में दिखलाया है। ठीक इसी तरह आप टोटल UTILITY वाले कॉलम में देख सकते हैं, तो आपको पता चलता है कि हर स्लाइस ऑफ ब्रेड के इस्तेमाल से टोटल UTILITY लगातार बढ़ रही है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हर मार्जिनल UTILITY यहाँ पर जुड़ती जा रही है। आप देख सकते हैं कि पहले स्लाइस ऑफ ब्रेड के कंजम्पशन पर टोटल UTILITY दस रुपये के बराबर थी और तब मार्जिनल UTILITY भी दस रुपये के बराबर थी। अब चूंकि हमें पता है कि हर बार नेक्स्ट यूनिट ऑफ स्लाइस खाने पर पहले से कम UTILITY मिलती है, ऐसे में मार्जिनल UTILITY घटने लगती है। एक टाइम पर ये जीरो हो जाती है और फिर नेगेटिव में चली जाती है। लेकिन जब हम टोटल UTILITY पर नज़र डालते हैं, जो मार्जिनल UTILITY का जोड़ है, ये तब तक बढ़ रही होती है जब तक मार्जिनल UTILITY जीरो ना हो जाए। जब मार्जिनल UTILITY जीरो होती है, टोटल UTILITY मैक्सिमम होती है। फिर मार्जिनल UTILITY के नेगेटिव होते ही ये घटना शुरू हो जाती है, जैसा कि आप टेबल में भी देख सकते हैं। इसी चीज को हम डायग्राम में इस तरह से दिखला सकते हैं। ऊपर टोटल UTILITY को दिखलाया गया है, जबकि नीचे मार्जिनल UTILITY को दिखलाया गया है। आप देख सकते हैं कि सेम पॉइंट से मार्जिनल UTILITY और टोटल UTILITY की शुरुआत होती है, और जहां मार्जिनल UTILITY हर नेक्स्ट यूनिट के कंजम्पशन पर घटने लगती है, टोटल UTILITY बढ़ रही होती है। और जब मार्जिनल UTILITY जीरो होती है, टोटल UTILITY मैक्सिमम पर चली जाती है, और जैसे ही मार्जिनल UTILITY नेगेटिव होती है, टोटल UTILITY घटने लगती है। तो दोस्तों, मेरे ख्याल से आपने समझ लिया है कि UTILITY क्या है, कार्डिनल UTILITY और ऑर्डिनल UTILITY का कॉन्सेप्ट क्या है, टोटल UTILITY और मार्जिनल UTILITY के बीच क्या संबंध है। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि जब भी आप हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते हैं तो इससे हमें बड़ी प्रेरणा मिलती है नए वीडियो बनाने में। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।